दोस्तों, JK ITI MANTRA YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम ITI 2nd year की वर्कशॉप कैलकुलेशन और ड्राइंग की एक मिक्स सीरीज लेकर आए हैं जो पूर्णतः परीक्षा पैटर्न पर आधारित रहेगी। इसमें आपको 10 क्वेश्चन मिलने वाले हैं और वह पूरी तरह से परीक्षा पैटर्न पर आधारित हैं। ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं होने वाला है, ओनली 5 या 7 मिनट का वीडियो होगा। लास्ट तक जरूर देखिए और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए ताकि उन्हें भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वीडियो के माध्यम से मिल सके। ईडी और वर्कशॉप कैलकुलेशन दोनों के 6-6 क्वेश्चन रखने की पूरी तैयारी की गई है। इसमें टोटल आपको 12 क्वेश्चन मिलने वाले हैं, लेकिन आपके 25 क्वेश्चन कवर हो सकते हैं। इस प्रकार से हमने क्वेश्चनों को रखा है। तो चलिए शुरू करते हैं। नए आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, आपको इंपॉर्टेंट वीडियोज इस चैनल के माध्यम से मिलती रहती है। इस वीडियो में दो पार्ट देखने को आपको मिलेंगी। पहला पार्ट है वो है आपके वर्कशॉप कैलकुलेशन का और दूसरा पार्ट है वो आपके Engineering Drawing का। दो पार्ट आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए पहले पार्ट की बात कर लेते हैं, workshop calculation. What is the value of x if x plus two बटे टू बराबर आपको 19 दे रखा है। तो आपको अब ध्यान रखना है क्या है। पहला क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, यानी कि वर्कशॉप कैलकुलेशन के टोटल 6 क्वेश्चन आएंगे और एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा फ्रिक्शन टॉपिक से, फ्रिक्शन के लुब्रिकेशन से। दूसरा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा वो होगा प्रॉफिट एंड लॉस से, एक क्वेश्चन उस चैप्टर से मिलेगा। और तीसरा जो 4 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे वो आपके एल्जेब्रा के होने वाले हैं। एल्जेब्रा टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके 4 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, टोटल आपके 6 क्वेश्चन हैं। तो एल्जेब्रा टोटल पूरी 8 नंबर की रहेगी, आप इसे कवर कर दीजिए, पहले एल्जेब्रा को पढ़िए। अब इसकी वैल्यू ज्ञात करनी है तो मैंने आपको एक पहले भी वीडियो बना रखा है जिसमें एल्जेब्रा के क्वेश्चन हल करवाए हैं, इसमें आप फिर से करवा देता हूं तो आप देख लीजिए इस प्रकार से। जब ये ऊपर मल्टीप्लाई करेगा तो इस प्रकार से आपके हो जाएगा 38। 38 में से प्लस है, इधर इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, यानी कि 36 इसका आंसर आने वाला है। इतनी मैथ तो आप में से सभी को आती होगी। विच इज इलास्टिक मटेरियल, निम्न में से इलास्टिक मटेरियल कौन सा है? तो आप ऑप्शन नंबर ए की तरफ जाएंगे, नाइलॉन आपका इलास्टिक मटेरियल है। ये सबसे ज़्यादा बार पूछा गया क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन है which is depends on the frictional force. तो फ्रिक्शनल फोर्स पर कौन डिपेंडेंट है? कॉन्टैक्ट सरफेस। कॉन्टैक्ट सरफेस आपके फ्रिक्शनल फोर्स पर डिपेंडेंट होती है। लंबा वीडियो नहीं रहने वाला है, लास्ट तक जरूर देख लीजिए, 5 या 7 मिनट में कंप्लीट हो जाएगा। Which symbol is used to denote coefficient of friction. Coefficient को इस प्रकार से म्यू से दर्शाते हैं, म्यू से दर्शाते हैं, देख लीजिए आप।
म्यू से इस प्रकार से दर्शाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी है। अब म्यू का एक फॉर्मूला भी होता है एफ बटे डब्ल्यू, यानी कि फोर्स बटे आपका वर्क या वेट आपका यहाँ रखा जाता है, फोर्स बटे वेट इसका फॉर्मूला होता है। इस फॉर्मूले से एक दो क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेंगे। What is the value of A की पावर पाँच की पावर सात दे रखी है, तो जब इसे पावर, पावर की पावर हो तो दोनों की मल्टीप्लाई करते हैं, फाइव इंटू सेवन की मल्टीप्लाई करेंगे आप, थर्टी फाइव इसका राइट आंसर आएगा। ए की पावर थर्टी फाइव इसका सही आंसर है। What causes the efficiency of a machine by maintaining the lubrication. तो लुब्रिकेशन क्या होता है पहले तो मैं आपको बता दूं। लुब्रिकेशन स्नेहन होता है। जब आपकी मशीन ज़्यादा चलती है तो आप जो तेल ऑयल देते हैं उसे लुब्रिकेशन कहा जाता है। मशीन की दक्षता बढ़ाने के लिए हम उसकी लुब्रिकेशन उसे देते हैं और मशीन की दक्षता बढ़ाती है और इसे घर्षण को कम किया जाता है। तो इंक्रीज यानी कि आपकी एफिशिएंसी मशीन की होती है वह इंक्रीज करने के लिए स्नेहन का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है which is used to reduce the friction in machine part. Machine के भागों में फ्रिक्शन को कम करने के लिए किसका उपयोग करते हैं? तो आप सभी को पता है कि स्नेहक लुब्रिकेंट्स का प्रयोग करते हैं। इसी के साथ हमारा पहला पार्ट कंप्लीट हो गया। अब पार्ट बी है जिसमें ईडी के हम क्वेश्चंस करने वाले हैं। Engineering Drawing के आपको इंपॉर्टेंट और रिपीटेड क्वेश्चन मिलेंगे जो परीक्षा परिणाम पर आधारित है, यानी कि परीक्षा पैटर्न पर पूरी तरह से आधारित है। आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। पहला जो आपको क्वेश्चन मिलेगा वो इस प्रकार से होगा, उपयुक्त सिंबल किसका प्रतीक चिन्ह है। आपको एक सिंबल दे देंगे और पूछेंगे ये किसका सिंबल है, तो आपको पहचान करनी है कि किसका सिंबल आपको दे रखा है, तो आप पहचान कर लेंगे। अब आपको क्या करना है, ये किसका सिंबल है पहचान करनी है, तो आप इसे कहेंगे कैपेसिटर। और इसी प्रकार से आपको यही दे दे तो ये भी कैपेसिटर का सिंबल होता है। आपको कोई भी सिंबल एक दे दिया जाएगा, आप सिंबल्स को पढ़कर जाएं। आपका परीक्षा पैटर्न बदल जाए, सिलेबस आपका सेम है, परीक्षा परिणाम जो आपका पैटर्न है उसमें बदलाव हुआ है, आपका सिलेबस सेम रहेगा। तो आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग सिंबल को जरूर पढ़कर जाना है। सिंबल सारे पढ़कर जाइए, इसमें से आपको दो क्वेश्चन जरूर मिलेंगे। एक सिंबल में से क्वेश्चन मिलेगा, सिंबल का डायग्राम देकर उसका नाम पूछा जाएगा, दूसरा नाम देकर उसका सिंबल पूछा जाएगा। एनर्जी मीटर का सिंबल बनाइए तो आप इस प्रकार से एनर्जी मीटर का भी बना देंगे, के डब्ल्यू एच सिंबल होता है, आप इस प्रकार से बना देंगे। तो ये आपको बनाना है, इनपुट और आउटपुट के डब्ल्यू एच का आप सिंबल बना देंगे। लास्ट जो आपका क्वेश्चन है आप इसे लास्ट तक जरूर देखिए क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लॉजिक गेट, लॉजिक गेट से आपको क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। थ्योरी और ईडी दोनों में लॉजिक गेट के क्वेश्चन मिलेंगे, तो आप पढ़कर जाएं। लॉजिक गेट के पहले तो मैं आपको नाम बता देता हूँ। नोट गेट होता है पहला, दूसरा होता है और गेट, तीसरा होता है AND gate, not and OR gate, फिर आपका आता है चौथा नोर गेट।
सात गेट होते हैं नोर गेट, फिर आता है नैंड गेट, नैंड गेट, और आपका आता है एक्स और गेट और X NOR gate, X OR gate और दूसरा आता है एक्स नोर गेट। तो ये आपके इतने सात गेट होते हैं, लॉजिक गेट सात होते हैं। और और एक्स नोर आप याद कर लेंगे, और और एक्स और आप याद कर लेंगे, एंड नैंड और फिर नोट। तो ये आपके सात होते हैं लॉजिक गेट्स। इन सातों की आपको देखने को मिल सकते हैं। मैं नोट गेट का बता देता हूं क्योंकि नोट गेट, नैंड गेट और एंड गेट इनका सबसे ज़्यादा बार पूछा जाता है। तो नोट गेट का आपको इस प्रकार से बनाना है। ये है आपका नोट गेट। नोट गेट आपका इस प्रकार से बना हुआ होता है। आप सही से बनाइए, इस प्रकार से बना होता है। Simple simple not gate, AND gate और नैंड गेट तीनों का पूछा जाता है। नोट, एंड और नैंड, ये तीन आपको एग्जाम में जरूर पूछते हैं। इसी प्रकार की इंपॉर्टेंट वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और वीडियो को लाइक वाला बटन दबाकर जरूर लाइक करें। हमें मोटिवेशन मिलता है और हम नई वीडियो लेकर आते हैं।